जमू के जिसमे इलाके से इस ख़बर को सुन रहे हैं ध्यान से इस ख़बर को सुनिए पौवर कट से यानि कि बिजली कट से लोग लगतार परशान हैं और अब आपको ये भी बता दें कि चार दिन तक बिजली आप लोगों के इलाके में नहीं आने वाली है वो चार दिन कौन-कौन से है जिस दिन आपके इलाके में बिजली नहीं आएगी इस शीज की जानकारी जो है वो आपको बता दे मैं सबसे पहले आपको ये बता दूँ कि देखें सजिवान जितने भी इलाके हैं चंदन उसके बाद मधियान उसके बाद जो है इसी के साथ से लेकर दोपहर के बारा बज़े तक तीन अगस्त को इसके बाद आगे खा महीरा उसके बाद नर्दिवाल पयान और ठटर ये और इनके जो एड़ जॉइनिंग एरियास हैं वहाँ पर भी बिजली नहीं आने वाली है तीन अगस्त को और पांच अगस्त को सेम समय के लिए जो कि सुभा साड़े शे से लेकर दोपहर के बारा बज़े तक है इसके साथ अपर बढ़नाई लोर मुठी पलोडा जेके कालोनी चंदन विहार पी एची रूपमहर म.E.A. सराजोरी लाइन पटोली बिएस एफ पलोडा एड़ जॉइनिंग एरियास यहां पर भी बिजली नहीं आने वाली है तीन अगस्त को छे अगस्त को सेम समय के लिए जो कि सुभा छे बज़े से लेकर यारा मज़े तक पावर कट जो है वो रहेगा इसके आगे बड़ी ब्रामना, E.P.I.P. काटोली उसके बाद इंडरस्टिल एरियास इंडरस्टिल एरिया बड़ी बड़ इसके बड़ी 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 बड़ रहने वाला है इसके आगे कंगनवाल जो है जो इसके जॉइनिंग एरियास है यहां पर भी तीन अगर्स को सुबह छे से सुबह के आरा बजे तक पावर कट जो है वो देखा जाएगा आगे और लास्क मैं बता दूँँ अब आपको ओल्ड मावा राजपुरा बीस एफ वन जॉइनिंग एरियास यहां पर भी जो है चार तारीक और छे तारीक के लिए सेम समय के लिए विजली बंद रहेगी जो कि सुबह 6 दे लेकर सुबह के दस बजे तक रहने वाली है आप लोग किसके इलाके से इस ख़बर को सुन रहे हैं आपके इलाके में मुसम के हाल की बा पर आप लोग अगर अपने एरिया के पावर शटडाउन के बारे में पूछना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपने एरिया को मेंचिन कर सकते हैं हम पूरी कोशश करेंगे आपके एरिया में पावर शटडाउन के बारे में आप लोगों को बताने की और अभी तक के फिलाल में बात करूं तो जमू के जिंजिन इलाकों में power shutdown रहने वाला है जिंजिन इलाकों में बिजली नहीं आने वाली है उन इलागों के बारे में उनकी क्या लिस्ट है, उनकी क्या जानकारियां है, क्या नाम उन इलागों के हैं यह मैंने आपको बताया है कटूए के कुछ इलाक्ते हैं जहाँ पर बिजली नहीं आएगी राजोरी लाइनस में बिजली नहीं आने वाली है प्लोडा, BASF, पटोली या फिर राइपूर जैसे मड, गोमनासा ये एरियास हैं जहाँ पर बिजली नहीं आने वाली है कई लाखों में 5-6 घंटे का कट रहेगा, कई लाखों में 3-4 घंटे का कट रहने वाला है कई लाखों में सिर्फ 1-2 घंटे का कट रहने वाला है और कई लाखों में 6 घंटे का कट भी है ये विजली के कट जो हैं वो 3 तारीक से लेकर 6 तारीक तक हैं यानि कि 3 अगस, 4 अगस, 5 अगस और 6 अगस, 4 दिन तक जिन लाखों में विजली नहीं आएगी ये उस इलाकों की जानकारी है अगर आप लोग जिसमे इलाक की साथ खबर को सुन रहे हैं अगर आप लोग अपने एरिया के पावर कट के बारे में पूछना चाहते हैं तो आप लोग पूछ सकते हैं अभी फिलहाल की मैं बात करूँ तो आप लोग अपने एरिया को जो है व कुछ समय के लिए और कुछ दिन का भी जो है वह अनॉंस्मेंट की गई है कितनी देर क्ले रहेगा इसी के साथ साथ आगे की बात करें अभी जिन जिन इलाकों में लाइट नहीं है अभी जिन जिन इलाकों के आपके अगर एरियास में पौवर कट है तो आप लोग भी ज़रूर अपने एरियास को मेंशन कीजेगा तो आप लोग जो है वो अपने एरिया को मेंशन कीजेगा इसी के साथ राजोरी की बात की जाए proper राजोरी को mention नहीं किया गया है बड़ राजोरी lines की में बात करूँ तो राजोरी lines में बताया गया है कि कहीं न कहीं बिजली बंध रहने वाली है इसी के साथ साथ अभी की फिल हाल बात की जाए तो ये ख़बर जो है वो जमू से निकल कर सामने आ रही है और इसी के साथ अभी तक के लिए इतना ही आगे के अपडेश के लिए आप लोग देखते रहें वाली टाइम सुचर कामरा पॉसन को दीजे जाज़ जे